नमस्कार, Ayurva हेल्थ केयर के इस अध्याय में आपका स्वागत है। हम सीरीज़ में बात कर रहे हैं अष्टविध परीक्षा की। जिस ज़माने में डायग्नोस्टिक टेस्टिंग अवेलेबल नहीं था, उस ज़माने में डॉक्टर्स, आयुर्वेदिक डॉक्टर्स कैसे पेशेंट को डायग्नोस करते थे और कैसे जजमेंट तक पहुंचते थे, डिसीज़ के जड़ तक पहुंचते थे और उसका इलाज किस तरीके से करते थे, उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो अष्टविध परीक्षा में अब तक हमने पांच परीक्षाओं के बारे में जानकारी ली है। आज हम बात करेंगे दृक यानी दृष्टि से क्या परीक्षण किया जाता है, स्पर्श यानी टच करने से, पेशेंट को टच करने से कैसे हम जजमेंट क्रिएट करते हैं, और आकृति यानी आकृति यानी पेशेंट का ओवरऑल अपीयरेंस कैसे देख के हम लोग जजमेंट करते हैं। तो आइए आगे डिस्कस करते हैं कि दृष्टि के हिसाब से हम कैसे इसको डिटेल में समझते हैं। तो जब वात का व्याधि होता है, वात का डिसीज होता है, तो पेशेंट के आंखें थोड़ी सी छोटी होती है और आंखों में आई लैशेस, आई लिड्स ये ड्राई नज़र आते हैं, ड्राई होते हैं काफ़ी, और उससे थोड़ा सा इरिटेशन होता है इनको। तो यूजुअली आंखों को कमज़ोर कमज़ोरी है ना, कम दिखाई देना, ये वात के कारण होता है। पित्त के लोगों को पित्त का जब डिसीज़ होता है, पित्त के कारण फोटोफोबिया थोड़ा सा होता है या हाइपर सेंसिटिव आइज़ होती है, और जब लाइट की तरफ ज़्यादा रिफ्लेक्ट नहीं कर पाते प्रॉपरली, और ओवरऑल साइज़ ऑफ आइज़ ठीक होता है, लैशेस का ठीक होता है, आईलिड्स का भी ठीक होता है। कफ के डिसीज़ में आइज़ थोड़े से बड़े होते हैं या कफ प्रकृति के व्यक्ति में आइज़ बड़े होते हैं और नॉर्मल आइज़ होते हैं, लुब्रिकेटेड ऑयल नज़र आते हैं। तो आइज़ में अगर प्रॉब्लम है, जैसे ड्रुपलिंग ऑफ आईलिड से वात के कारण हो रहा है, अगर थोड़ा सा हेवीनेस इन आइज़ हो रहा है या कंटिन्यूसली पानी आ रहा है विदाउट कुछ रीज़न से, तो वो कफ के कारण हो रहा है, या बर्निंग आइज़ हो रहे हैं तो वो पित्त के कारण हो रहा है। तो ये से तीन डिफरेंशियल डायग्नोसिस होते हैं वात पित्त कफ के कारण कि किस दोष के कारण आपको डिसीज़ है। अब आते हैं स्पर्श चिकित्सा के ऊपर। स्पर्श से क्या टेस्टिंग किया जाता है, तो स्पर्श से पेशेंट को टच करके देखा जाता है पेशेंट का टेम्परेचर कैसा है। अलग अलग ऑर्गन्स को हम ऑस्कल्ट करते हैं या स्टेथोस्कोप के द्वारा में चेक करते हैं। जैसे एब्डोमेन की उदर परीक्षा में हम नाइन क्वाड्रेंट ऑफ एब्डोमेन हम चेक करते हैं, जिसमें हर एक क्वाड्रेंट में अलग अलग ऑर्गन्स की स्थिति है, तो वहाँ पे टच करके प्रेस करने से वहाँ पे अनुमान आ जाता है कि वहाँ पे पेन हो रहा है या नहीं हो रहा है। एस एल आर टी नामक एक चिकित्सा है, स्ट्रेट लेग राइजिंग टेस्ट। इसमें भी स्पर्श करने से और देखने से पता चलता है पेशेंट जब एस एल आर टी कर रहे हैं तो उसमें टच कैसा होता है। जॉइंट अगर नी क्रेपिटस है आपके प्रेजेंट, अगर नी जॉइंट में कुछ पेन है तो वो भी स्पर्श से पता चल जाता है कि नी का फ्लेक्शन एक्सटेंशन करके उसमें से पता चल जाता है। किसी भी जॉइंट का फ्लेक्शन एक्सटेंशन से वो भी पता चल जाता है कि कहाँ पे पेन है। और जो साइटिका नामक जो व्याधि है उसका पाथ एक टिपिकल है कि कमर के पीछे से लेके पाँव तक आपको दर्द होता है, एक ही पाँव को दर्द होता है, कभी कभार ही किसी पेशेंट में दोनों पैरों की साइटिका होती है। तो उसमें हम चेक करते हैं कि कैसे इस पाथ में हम पेन हो रहा है, तो ये स्पर्श चिकित्सा से संभव होता है।
अब आते हैं लास्ट चिकित्सा जो बताई गई आचार्यों ने अष्टविध में, आकृति। आकृति में शेप ऑफ बॉडी, पेशेंट का अपीयरेंस कैसा है, फ्रेशनेस है या डल है, डिप्रेस है पेशेंट, उसके अकॉर्डिंगली हम लोग चेक करते हैं कि क्या पेशेंट का ओवरऑल स्ट्रक्चर है, स्टेट ऑफ माइंड क्या है, स्टेट ऑफ डिसीज क्या है, तो उससे एक अंदाज़ आ जाता है। तो अष्टविध परीक्षा जो हम आज डिस्कस कर रहे थे, तो अष्टविध परीक्षा में जो आठ परीक्षा हमने आज तक डिस्कस की है इस वीडियो की सीरीज़ में, उसके हिसाब से एक डॉक्टर एक अनुमान तक आते हैं और एक डिसीज़ का डायग्नोसिस होता है और उसके अकॉर्डिंगली एक ट्रीटमेंट का फाइनलाइजेशन होता है। अष्टविध परीक्षा में पहले वीडियोज़ में हमने Nadi pariksha, मल परीक्षा, मूत्र परीक्षा, जीवा परीक्षा, शब्द परीक्षा और आज के वीडियो में स्पर्श परीक्षा, दृक परीक्षा और आकृति परीक्षा के बारे में हमने जानकारी ली है। आशा है आपको ये सभी जानकारी अच्छी लगी होगी। और इसमें जो हमने इस सीरीज़ में मूत्र परीक्षा, जो तेल बिंदु परीक्षा बताई गई है, वो आप घर पे खुद करके टेस्ट करके आपकी स्वस्थ, आप कितने स्वस्थ हो या आपके जो रिलेटिव्स है या जो भी आपके क्रॉनिक डिसीज़ के पेशेंट है, उनका मूत्र परीक्षा आप तेल बिंदु चिकित्सा से करके आप चेक कर सकते हैं कि इनका लाइफ स्पैन कितना बचा है, कैसे बचा है। अगर अधिक जानकारी इस बारे में आपको चाहिए तो आप हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।